नमस्कार दोस्तों ग्यान की बाते यूट्यूब चैनल में मैं आपका स्वाज़त करता हूँ आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ तेज पत्ता का ओस्धी ये कुन क्या है और आयरुवेद में इसके बारे में क्या बताया गया है और इससे हमें किन-किन बीमारियों में और इसका उप्योग करने से हमें क्या लाव मिलता है इसके वारे में मैं आज आपको बताऊंगा। अब तेज पते का चुर्ण की चाय पी सकते हैं चाय के पत्तों की जगह तेज पते का चुर्ण पिने के परयोग मिलें तो इससे आपको काफी फैयदा मिलेगा और आपको सीरदर्द और छींक या सर्दे जुकाम से रहात मिलेगा। दूसरा दातों की मजबूती में भी ये काफी फैयदे मंद है। दातों की मजबूती और चमक बढ़ाने में और कीरो की समस्या अगर है तो तेज पत्ते के चुर्ण से हफ्ते में 3-4 दिन मंजन करें तो इसमें काफी लाव मिलेगा। यदि आपके पेट में गैस या एसिडिटी बन रही हो तो आप इसका चुर्ण पानी के साथ ले तो इसे आपको गैस और एसिडिटी से रहात मिलेगा। और इसकी क्या-क्या लाव है मैं आपको और बताता हूँ जैसे की पांस तेज पत्ते पानी में उबाल ले और ठंडा करें इसे सीर की मालिस करें और सुखनी पर धोलें ऐसा करने से बाल मजबूत होने के साथ जूओं की समस्या दूर होगी। मुह की दुर्गंद, दूर करने के लिए तेजपत्ता बोजन करने के बाद चबाएं, इससे मुह की दुर्गंद नहीं होती है। खाने में अगर आप तेजपत्ते क्रोजाना इस्त़माल करते हैं तो हीरदय रोगो का खत्रा काफी हड्यानत कम हो सकता है। दोस्तों मैंने आपको आज ये बताया तेजपत्ता के औस धिये गुन क्या-क्या है और इसे हमें क्या-क्या लाव होते हैं और इसको कैसे उपयोग में लाना है आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक स्वास सम्मंदित महत्पोर्ण जायनकारियां पहुं टनेवाद